नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ अपना skin care routine morning का, morning to night, मतलब दिन भर में मैं अपनी skin का ध्यान किस तरह से रखती हूँ ये आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। कई लोग इंटरेस्टेड थे कि मेरा skin care routine जाने। वैसे तो मैं बहुत ही नेचुरल रूटीन को फॉलो करती हूँ, मैं कुछ ज़्यादा कुछ भी ऐसा नहीं करती हूँ कि जिससे बहुत ज़्यादा जो कि मुश्किल हो। बहुत सिंपल सा मेरा skin care routine है, पर हाँ बहुत ज़्यादा इफेक्टिव skin care routine है। मुझे लगता है कि इस skin care routine को अगर आप भी फॉलो करते हैं तो आप भी नेचुरल glowing skin पा सकते हैं। मैं अपनी skin पे ना कोई कॉस्मेटिक यूज़ करती हूँ, ना मैं कभी फेशियल वगैरह कुछ भी नहीं करवाती। जस्ट मैं कुछ सिंपल सी स्टेप्स फॉलो करती हूँ skin को केयर करने के लिए। पहले तो मैं आपको बता दूं, मेरी skin है dry to normal. Winter season में मेरी skin थोड़ी ड्राई रहती है, अदर सीजन में मेरी skin नॉर्मल रहती है। और हाँ, थोड़ा जो ह्यूमिडिटी का टाइम होता है, उमस का टाइम होता है, इसमें हल्का सा ऑयलीनेस मेरी skin पर फील होता है, पर उसको रिड्यूस करने के लिए, उसको मेंटेन रखने के लिए, ऑयल को बैलेंस रखने के लिए मैं किन चीज़ों को फॉलो करती हूँ ये आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए पहले रूटीन शेयर कर ले, उसके बाद में आगे की बातें करते हैं।
रोज़ सवेरे होते ही मैं सबसे पहले अपने भगवान का नाम लेके ब्रश करके 4 ग्लास पानी गर्म करती हूँ। ये जो पानी होता है ये हल्का गुनगुना होता है और इसे मैं पी लेती हूँ। गुनगुना पानी हमारे सेहत के लिए और हमारी skin के लिए बहुत अच्छा होता है।
उठने के बाद 4 ग्लास पानी पीने के बाद मैं अपने नित्य क्रियाओं से फ्री होने के बाद मैं करती हूँ प्राणायाम, सूर्य नमस्कार करती हूँ, अनुलोम विलोम करती हूँ। सूर्य नमस्कार और अनुलोम विलोम किस तरह से करना है इसका मैंने लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है और आई बटन पे जाके आप चेक कर सकते हैं किस तरह से अगर आप चाहते हैं ये चीज़ें करना तो आप कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है, हमें हमारे दिमाग को मजबूत बनाती है, हमारे स्टेमिना को मजबूत बनाती है और साथ ही हमें दिन भर एक्टिव रखने में मदद करती है। और हाँ, ये जो एक्सरसाइजेस और योगा होता है हमारी skin का ध्यान रखने में इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। हमें लगता है इनसे skin को क्या इफेक्ट होगा, पर ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। हमारी skin में जो नेचुरल ग्लो होता है वो इन्हीं चीज़ों की वजह से आता है। इसके बाद मैं अपने फेस को वॉश करने के लिए नहाने से पहले ही मैं अपने फेस को किस तरह से वॉश करती हूँ देखिए।
फेस को धोने के लिए सबसे पहले अपने चेहरे को गीला करके इस तरह से अपने हाथों में मुल्तानी मिट्टी ले लेती हूँ। मैंने एक बोल में मुल्तानी मिट्टी एक साथ घोल रखी है, इसे बस मैं इस तरह से रोज़ अपने फेस पर लगा लेती हूँ। लगाने के बाद मैं इसे 10 मिनट इसी तरह से छोड़ देती हूँ और 10 मिनट बाद अपने फेस को वॉश कर लेती हूँ।
इस तरह से मैं अपने फेस को वॉश करती हूँ नहाने के दौरान, और नहाने के बाद में face wash करने के बाद में मैं अपने फेस पर यूज़ करती हूँ toner. toner के लिए मैं क्या यूज़ करती हूँ देखिए।
face wash करने के बाद में किसी भी साफ तौलिए से अपने फेस को डैब डैब करके वो साफ़ करती हूँ। पानी को जो सुखाना होता है इसे डैब डैब करके अच्छे से सुखा लेंगे। और सुखाने के बाद में मैं लेती हूँ toner. toner के लिए मैं यूज़ करती हूँ गुलाब जल। इसे अपने चेहरे पर लगाकर इसी तरह छोड़ देती हूँ।
इस तरह से टोनिंग करना हमारे फेस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। टोनिंग मैं करती हूँ गुलाब जल से, और टोनिंग से क्या होता है कि face wash करने के बाद में भी कुछ हमारे चेहरे पे अगर हमारे skin पर अगर कोई इम्प्योरिटीज़ रह जाती है तो ये उसे भी क्लियर कर देता है। साथ ही हमारे जो ओपन पोर्स होते हैं उन्हें फिल आउट करता है। उसके साथ में हमारे चेहरे पर नेचुरल ग्लो लेके आता है। हमारे चेहरे की जो एक अनइवननेस होती है उसे इवन करता है। तो टोनिंग हमारे फेस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। और टोनिंग के बाद में फिर आती है बारी मॉइस्चराइजिंग की। मॉइस्चराइजिंग के लिए मैं जो यूज़ करती हूँ आप देखिए।
toner लगाने के 5 मिनट बाद मैं अपने फेस पर पतंजलि एलोवेरा जेल की 2 बूंद अप्लाई करती हूँ। इसे इस तरह से अपने फेस पर लगाने के बाद में अच्छे से इसे मसाज कर लेती हूँ ताकि ये skin में ऑब्जर्व हो जाए और इसे छोड़ देती हूँ।
इस तरह से मॉइस्चराइजिंग करने के बाद में बस मैं अपनी skin को इसी तरह से छोड़ देती हूँ। फिर मैं अप्लाई कर लेती हूँ अपने काजल and bindi and मांग सिंदूर।
लास्ट बट not least मेरी बिंदी, मेरा मांग सिंदूर और मेरा काजल, ये तीनों चीज़ें मैं डेली लगाती हूँ जो कि मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है।
इन तीन चीज़ों के अलावा मैं डेली में और कुछ यूज़ नहीं करती, बस ये चीज़ें यूज़ करती हूँ मैं मॉर्निंग टाइम में अपनी skin के लिए। अपने फेस को वॉश करती हूँ मैं दिन में 3 बार, एक बार सवेरे, एक बार दिन में 4 बजे के करीब, 4 से 5 बजे के बीच में अपने फेस को एक बार वॉश करती हूँ। उसको मैं जेंटली वाटर से वॉश करती हूँ, इसमें किसी भी और चीज़ का यूज़ नहीं करती। अब बात आती है रात में। तो रात में सोने से पहले अपने फेस को मैं उसी तरह से वॉश करती हूँ जैसे मैं मॉर्निंग में करती हूँ। उसी मुल्तानी मिट्टी को अपने फेस पर लगा के 5 मिनट के लिए छोड़ देती हूँ और 5 मिनट बाद अपने फेस को वॉश कर लेती हूँ। वॉश करने के बाद में उसे पैड ड्राई करने के बाद में फिर मैं अप्लाई करती हूँ toner. वही toner जो मैं सवेरे लगाती हूँ वही मैं रात में भी लगाती हूँ। और टोनिंग के बाद में अब बारी आती है मॉइस्चराइजिंग की। तो मॉइस्चराइजिंग के लिए मैं मेरा एवर फेवरेट मॉइस्चराइजिंग जेल मतलब पतंजलि एलोवेरा जेल ही मॉइस्चराइजर के रूप में यूज़ करती हूँ। ये था मेरा skin care routine जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इसका इफेक्ट आप खुद मेरी skin पर दे सकते हैं। मैं कुछ भी अपनी फेस पर कुछ भी मेकअप नहीं लगाती हूँ। आप देख सकते हैं अगर कोई मेकअप करता है तो इस तरह से अपनी skin को नहीं कर सकता। मेरा फेस एकदम नेचुरली है और इस skin care routine को फॉलो करती हूँ मैं पूरे वीक में, पूरे मंथ में। मैं सिर्फ हफ्ते में एक बार अपने फेस को स्क्रबिंग करती हूँ। बेस्ट स्क्रबिंग टिप मैंने अपने एक वीडियो में डाली है जिससे मैं अपने फेस को स्क्रब करती हूँ। तो अगर आप चाहते हैं skin फेस को स्क्रब करना, तो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये था मेरा पूरा skin care routine जो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया। इसके अलावा मैं अपने skin पर और कुछ भी ट्राई नहीं करती, कॉस्मेटिक से मुझे डर लगता है, मैं बिल्कुल भी नॉर्मल रहना चाहती हूँ, नेचुरल रहना चाहती हूँ। उम्मीद करती हूँ मेरा skin care routine आपको भी पसंद आएगा, आप भी इसे यूज़ करके देखें। एक महीने अगर आप इस skin care routine को फॉलो करेंगे तो आप भी अपनी skin में बहुत अच्छा इफेक्ट देखेंगे, बहुत अच्छा ग्लो देखेंगे। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो तक मैं आप लोगों से करती हूँ बाय।